Hello friends, welcome to my channel PCS with Chauhan. Guys मेरा नाम है Kirat Chauhan और दोस्तों यहाँ पे हम कर रहे हैं भारतीय इतिहास की घटना चक्र और जिसमें हमारा चल रहा है मध्यकालीन भारतीय इतिहास यानी कि मेडिवल इंडियन हिस्ट्री की हम यहाँ बात कर रहे हैं। चैप्टर नंबर ट्वेंटी वन यानी कि ट्वेंटी वन है जो कि है मुगलकालीन साहित्य की बात कर रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा अगर आपको सच में अच्छी लगी वीडियो, और शेयर करिएगा अपने उन दोस्तों के साथ जो घटना चक्र पढ़ना चाहते हैं, अच्छे से पढ़ना चाहते हैं उनको। राइट गाइस, और क्या कहते हैं बाकी सब्जेक्ट की भी आपको घटना चक्र की प्लेलिस्ट मिल जाएगी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। तो गाइस स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले देखते हैं इंडेक्स। चैप्टर नंबर वन से हम लोगों ने स्टार्ट किया है, ये रहे टॉपिक, और दूसरी साइड भी आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। अभी जो हम पहुँच चुके हैं वो है चैप्टर नंबर ट्वेंटी वन यानी कि मुगलकालीन साहित्य की बात करेंगे। उसके बाद एक दो तीन चार, चार चैप्टर और बचेंगे जो कि चार दिन में ख़त्म हो जाएंगे, तो ये होगी खुशी की बात।
मेरे दादा को एक्सपायर हुए नाइनटी नाइन
तो गाइस अब चलो स्टार्ट करते हैं। लाइक करिएगा वीडियो को और क्या है सब्सक्राइब करिएगा चैनल को।
हैं?
तो गाइस जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं मुगल कालीन साहित्य नोट्स की बात करते हैं, तो यहाँ लिखा है गुलबदन बेगम बाबर की कौन थी पुत्री।
मतलब बीस के ऊपर होगा इनका सर।
तो जन्म, ओके गाइस थोड़ा सा एक मिनट, हाँ तो जन्म हो गया 1523 में, मृत्यु हो गई 1603 में।
हाँ बीस मतलब दो तीन साल पहले एलिजिबिलिटी अभी नए एलिजिबिलिटी
ठीक है, तो उसने अपनी जो प्रसिद्ध रचना है यानी कि हुमायूं नामा, बाबर की बेटी हुमायूं नामा इसकी रचना में ऐतिहासिक विवरण लिखे।
सही कर लिए।
ठीक है, तो अकबर क्या है उसका सम्मान करता था, बहुत सम्मान करता था। अच्छा, गुलबदन बेगम ने स्वयं लिखा है कि उसने अकबर के आदेश पर बाबर और हुमायूं का इतिहास अपनी स्मृति में लिखा है। किसने आदेश दिया? अकबर ने, और लिखा किसका इतिहास है? बाबर और हुमायूं का। अच्छा, तो गुलबदन बेगम ने अपनी इस रचना में हुमायूं और आ, कामरान के मध्य युद्ध का भी विवरण दिया है। ठीक है, तो आ, बाबर हुमायूं की का इतिहास और क्या है हुमायूं व कामरान के मध्य जो युद्ध हुआ है उसका वर्णन दिया है।
सर डेढ़ किलो तो मज़े करने
अच्छा, इसमें लिखा है
सर पता नहीं कैसे
माहम अंगा ने दिल्ली के पुराने किले में क्या लिखा है, खैरुल मंजिल अथवा खैर उल मंजिल नामक मदरसे की स्थापना कराई है, जिसे मदरसाए बेगम क्या कहते हैं, मदरसाए बेगम भी कहते हैं। संस्कृत ग्रंथ हितोपदेश का फारसी भाषा में अनुवाद। तो इतनी सी बात हो गई इस माहम अंगा की। तो मदरसा है एक, मदरसाए बेगम या खैरुल मंजिल, कहाँ कहाँ पे? दिल्ली के पुराने किले में। ओके, तो फिर आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पे लिखा है संस्कृत ग्रंथ हितोपदेश फारसी भाषा में आ, में आ, अनुवाद 1450 के आसपास ताज अल अल दिन मुफ्ती अल मलिकी द्वारा
सही बताओ सर, दिल्ली में ऐसा स्कूल है क्या?
मुफरिह अल कुबाल नाम से किया गया है, कोई नहीं पूछ रहा।
आपके टीचर इतने रुपए में बच्चे पढ़ते हैं कि भाई बस।
अच्छा, ताज अल दिन मुफ्ती अल मलिकी को ही त्रुटिवश कुछ पुस्तकों में आ, ताजुल मली ताजुल माली लिखा गया है, ठीक है गाइस, कोई नहीं पूछ रहा ये।
सर मेरे स्कूल में छत्तीस सौ रुपये फीस है आज की तारीख में सर, मैं पढ़ा हुआ हूँ, उससे सस्ता है दिल्ली में।
आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे लिखा है मुगलकालीन लेखक और उनकी पुस्तकें। चलिए देखिए यहाँ पे हम साहित्य की बात करें तो इसमें लिखा निज़ामुद्दीन अहमद, यहाँ पे लिखा है तबकात अकबरी, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब्बास खां सरवानी, तो यहाँ लिखा है तारीख शेरशाही या फिर तोहफ़ाए अकबर शाही, राइट।
सर मुझसे कह रहे थे
फिर यहाँ पे लिखा है हसन निज़ामी जो है ता, ताजुल मासर, इंपॉर्टेंट। फिर इसमें लिखा है खवांद मीर जो है आपका कानून हुमायूनी, ठीक है। भीमसेन जो है आपका नुस्खा ए दिलकुशा, ओके। मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम जो है आपका आलमगीर नामा, ओके, ठीक है, इंपॉर्टेंट। फिर इसमें लिखा है गुलाम हुसैन सियार उल मुतखरीन, ओके। मोहम्मद साहिल, फिर है
सर इस टाइम
आलम साहिल, और यहाँ लिखा है इनायत खां शाहजहां नामा, इंपॉर्टेंट।
ये आपने
फिर है चंद्रभान ब्रहन ब्रहन, तो यहाँ पे लिखा है चहार चमन, और यहाँ लिखा है आपका
गाड़ियाँ उनके पास वॉशिंग मशीन नहीं है, हाथ से कपड़ा
मोतमित खां, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है इकबाल नामा जहांगीरी, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो इसमें से बहुत ही कम है।
ब्रेड के लिए आपने अपना जो वो आपका बड़ा ही
इसमें लिखा है अब्दुल हमीद ला, लाहौरी की अगर बात करें तो अब्दुल हमीद लाहौरी इंपॉर्टेंट नाम है, शाहजहाँ के शासनकाल का क्या था, एक राजकीय इतिहासकार था अब्दुल हमीद लाहौरी, शाहजहाँ के शासनकाल में इतिहासकार था।
एक लेने के लिए पैंतीस तो वो स्कूल लेने के लिए चला।
इसने अपनी पुस्तक यानी कि पाशानामा वेरी इंपॉर्टेंट में शाहजहाँ कालीन इतिहास का वर्णन करा है, अब्दुल हमीद लाहौरी की पाशानामा, राइट,
नहीं है सर, आप ये समझ लो।
शाहजहाँ के बारे में। अच्छा, अकबर द्वारा स्थापित अनुवाद विभाग में संस्कृत, अरबी, तुर्की, ग्रीक भाषाओं की अनेक कृतियों का अनुवाद फारसी भाषा में किया गया। संस्कृत का फारसी में, अरबी का फारसी में, तुर्की का फारसी का, ग्रीक का फारसी में किया गया अनुवाद। फिर लिखा पंचतंत्र का जो अनुवाद है विभिन्न शासकों के काल में अलग अलग नामों से किया गया, तो वेरी इंपॉर्टेंट, पंचतंत्र यानी कि बहुत बार किया गया इसका अनुवाद, ठीक है। अलग अलग शासकों अलग अलग शासकों के काल में अलग अलग नाम से किया गया, ठीक है। तो इसमें लिखा है गजनवी काल में नसरुल्लाह मुंशी सिराजी ने कलीला व दिमनाह बहराम शाही के नाम से, सुल्तान हुसैन मिर्जा के काल में मुल्ला बाइज हुसैन काशफी के काशफी ने अनवर सुलेही के नाम से, अकबर के काल में अबुल फजल ने आयर दानिश के नाम से दान। तो कई इतने अजीब अजीब नाम है कि आप याद कर पाए तो बहुत ही अच्छी बात है। अकबरनामा की बात करें, इंपॉर्टेंट बात, तो अकबरनामा अकबर के नवरत्नों में से एक थे अब के अबुल फजल द्वारा जो है अकबर शासनकाल के आधिकारिक वृत्तांत के रूप में लिखा गया है, और ये जो है तीन भागों में, इसका तीसरा भाग जो है आईने अकबरी है, तो इंपॉर्टेंट किसने लिखी? अबुल फजल, अकबरनामा, तीसरा भाग आईने अकबरी है, ठीक है।
तो गाइस लिखा है फारसी मुगलों की राजभाषा थी, तो इंपॉर्टेंट बात है, आपको पता होना चाहिए। राजकाज से संबंधित सभी कार्य फारसी में ही संपन्न होते हैं। सर्वप्रथम भारत में लाहौर फारस लाहौर फारसी साहित्य के विकास का केंद्र था। तो फारसी साहित्य के विकास का केंद्र लाहौर। आगे बढ़ते हैं, इसमें लिखा है नस्तालीक एक फारसी लिपि है जो मध्यकालीन भारत में प्रयुक्त होती थी। क्या? नस्तालीक। ओके, मुगल बादशाह औरंगजेब नस्तालीक और क्या है आपका शिकस्त लिखने में निपुण था। तो ये भी इंपॉर्टेंट बात हो गई, औरंगजेब क्या क्या लिख लेता था, नस्तालीक और क्या है शिकस्त। अच्छा, अजमेर की किशनगढ़ रियायत सॉरी रियासत के जो राजा थे यानी कि सावन सिंह का वैष्णव उपनाम क्या लिखा है? नागरीदास, यानी कि राधा का सेवक था। उन्होंने ही कृष्ण की प्रशंसा में अनेक छंद लिखे हैं। किशनगढ़ के शासक ने निम निम्बार्क संप्रदाय को संरक्षण प्रदान किया। ठीक है, तो किशनगढ़ रियासत की बात करें, राजा सावन सिंह है और उनका उपनाम हो गया नागरीदास और यानी कि राधा का सेवक। कृष्ण की प्रशंसा में अनेक छंद लिखे हैं। अच्छा, तो शासकों ने क्या है निम्बार्क संप्रदाय का संरक्षण को संरक्षण प्रदान किया। यहाँ लिखा है रामचंद्रिका और यहाँ लिखा है रसिक प्रिया। हिंदी कविता के रीतिकालीन कवि केशव दास की रचना है। ठीक है, क्या क्या है रामचंद्रिका और क्या है रसिक दास, केशव दास की रचना है। आगे बढ़ते हैं। तो गाइस यहाँ लिखा है बाबरनामा का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया है, तो किसने किया है यहाँ पे लिखा है लेडन और लिखा है रस्किन। तो गाइस ये जो है हमने नोट्स में अभी नहीं पढ़ा था। यहाँ लिखा है तुझके बाबरी और बाबरनामा को बाबर ने अपने मातृभाषा तुर्की में लिखा था। ओके, तो यहाँ लिखा है पायंदा खां और क्या है अबुर रहीम खान खान खाना ने फारसी में इसका अनुवाद किया था, जबकि बाबरनामा का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था, लेडेन ने किया था और विल, आ, विलियम रस्किन ने किया था। ठीक है, अब इसमें लिखा है गुलबदन बेगम किसकी पुत्री थी, तो गाइस किसकी थी, बाबर की थी। चलिए यहाँ पे लिखा है गुलबदन बेगम जो है बाबर की पुत्री थी, उनका जन्म 1523 में हुआ था, मृत्यु हो गई 1603 में। उनकी प्रसिद्ध रचना थी हुमायूं नामा। तो हुमायूं नामा में क्या है, हुमायूं क्या है ऐतिहासिक विवरण लिखे गए हैं और अकबर का अकबर जो है उसका बहुत सम्मान करता था। तो इन आ, इन्हें जो है गुलबदन बेगम ने लिखा कि अकबर के आदेश पर बाबर और हुमायूं का इतिहास अपनी स्मृति में लिखा है इन्होंने। ठीक है, और अपनी रचना में हुमायूं और कामरान के मध्य युद्ध का भी इन्होंने क्या किया है, वर्णन किया है। मुगल काल में निम्नलिखित में से किस महिला ने ऐतिहासिक विवरण लिखा है, तो यही नाम अभी जो हमने पढ़ा, गुलबदन बेगम। अब लिखा है हुमायूं नामा की रचना किसने करी है, तो आंसर है गुलबदन बेगम ने। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, हुमायूं नामा की रचना किसने करी है, सेम गुलबदन बेगम ने करी है। दिल्ली का वह शिक्षा केंद्र जो मदरसाए बेगम कहलाता था किसके द्वारा स्थापित किया गया, तो आंसर है माहम अंगा। अच्छा, तो इसमें ना माहम अंगा ने दिल्ली में पुराने किले में क्या है आपका खैरुल मंजिल यानी कि आपका खैर उल मंजिल भी कह सकते हैं नाम से मदरसा स्थापित किया, जिसे आपका मदरसा बेगम भी कहा जाता है, ठीक है। खैरुल मंजिल या मदरसा बेगम माहम आगा ने किया, ठीक है, दिल्ली के पुराने किले में। अच्छा, इसमें लिखा है दिल्ली में पुराने किले के सामने जो है खैरुल मंजिल नामक मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो माहम अंगा। अच्छा, तो फिर वही बात लिखी है, कुछ नया नहीं लिखा है। यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से किसने जो है हितोपदेश का फारसी में अनुवाद करवाया? तो गाइस आपका ता, ताजुल माली, ठीक है। तो लिखा संस्कृत ग्रंथ हितोपदेश का फारसी में अनुवाद जो है 1450 के आसपास जो है ताजुद्दीन मुफ्ती अल मलिकी द्वारा मुफरिह अल कुबाल नाम से किया गया और ताज उल ताज उल दिन मुफ्ती अल मुलिकी को ही त्रुटिवश पुरानी पुस्तकों में क्या ताजुल माली कहा जाता है। तो ये मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है गाइस, ये UPPSC मेंस जो कि एक जन्म पहले हुआ करता था, अब नहीं होता, मतलब इस तरह से नहीं होता। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन में सूची वन टू इन दोनों को मैच कराना है। चलिए यहाँ पे लिखा है क्या, इसमें लिखा है सही, ठीक है, हसन निज़ामी, यहाँ पे लिखा है ताजुल मासिर, यहाँ लिखा है खवांद मीर जो है हुमायूं नामा लिखी है इन्होंने, मोहम्मद काजिम ने आलमगीर नामा लिखी है और भीमसेन ने लिखे है नुस्खाए दिलकुश। ये हो गया आपका मेंस में आया था जो कि एक जन्म पहले हुआ करता था। यहाँ पे लिखा है ख्वानवीर ने कानून हुमायूनी नामक पुस्तक लिखी है जिसे हुमायूं नामा के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते सूची वन टू इनको भी मैच कराना है। तो यहाँ पे लिखा है आलमगिरी नामा जो है मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम ने लिखी है, आपके तबकात अकबरी जो है निज़ामुद्दीन अहमद ने लिखी है, चहार चमन जो है आपका चंद्रभान ब्रह्मन ने लिखी है, ब्रह्मान ने लिखी है, और फिर यहाँ है इकबाल नामा जहांगीरी जो है मुअत्तम सॉरी मुअत्तमद खान ने लिखी है। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है आपका R A S R T S P में आया हुआ है, ठीक है। यहाँ लिखा है तबकात अकबरी किसने लिखी है, तो गाइस आंसर है निज़ामुद्दीन अहमद, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, यहाँ लिखा है निम्नलिखित मुसलमान विद्वानों में से हिंदी साहित्य के लिए किसका सबसे महत्वपूर्ण योगदान है। तो गाइस यहाँ पे हमारा जो आंसर ये है अब्दुल रहीम खाने खाना, राइट। तो इसमें लिखा है अकबर सॉरी अकबर अकबर के सफल प्रशासन, आ, सही सहिष्णु नीति और संतुलित मनोवृत्ति तथा तत्कालीन अनुकूल वातावरण ने हिंदी को पनपने का ऐसा शुभ अवसर प्रदान किया कि अकबर का काल जो है हिंदी काव्य का स्वर्ण काल कहने आ, कहलाने लगा। तो अकबर का काल हिंदी काव्य का स्वर्ण काल, ठीक है। तो इस युग में हिंदी केवल जो है हिंदुओं की ही धरोहर नहीं थी, अपितु इस पर जो है मुसलमानों का भी सम, सम्यक जो है अधिकार था। फारसी, अरबी, तुर्की, संस्कृत, हिंदी, राजस्थानी के मर्मज्ञ अब्दुल रहीम खाने खाना इन सब में मुखर स्थान रखते थे, मतलब अच्छा खासा इनको जानकारी थी इस इन सब की। अच्छा, हिंदी काव्य का कोई भी इतिहास जो है खाने खाना के सम्मान के उल्लेख के बिना क्या है अधूरा है। तो उनका जो है प्रसिद्ध ग्रंथ क्या है रहीम रहीम रतसई दोहो का संग्रह है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो भारत के इतिहास के संदर्भ में अबुल रहीम लाहौरी कौन थे?
तो गाइस शाहजहां के शासन का एक क्या है, ये राजकीय इतिहासकार, राजकीय इतिहासकार था अब्दुल रहीम लाहौरी। तो इसमें अब अब्दुल रहीम लाहौरी शाहजहां के शासनकाल का क्या एक राजकीय इतिहासकार था। उनकी पुस्तक हो गई पातशाहनामा में शाहजहां कालीन इतिहास का वर्णन किया गया है। शाहजहां के दरबार में वह वह जो है यात्री के रूप में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाहजहांनामा के लेखक कौन है? तो आंसर है सी है अब्दुल रहीम लाहौरी, राइट। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा है सही है ये बताएं तो बाबर तुजुके बाबरी लिखा है, हुमायूं में लिखा है हुमायूं नामा, शेरशाह में लिखा है तारीख शेरशाही, अकबर में लिखा है तबकात अकबरी अकबरी, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर जो है हमारा ए यानी कि बाबर, बाबर का है तुझके बाबरी, ये सही है, बाकी सब गलत। देखिए यहाँ पे तुझके बाबरी जो है बाबर का प्रसिद्ध कृति है और जो है तुर्की भाषा में। फिर लिखा है मुबैयान शैली में लिखी हुई है, ठीक है। हुमायूं नामा जो है आपका गुलबदन बेगम ने लिखी है, गुलबदन बेगम ने लिखी है। तारीख शेरशाही जो है अब्बास खां शरवानी ने लिखी है और क्या है तबकात अकबरी की रचना जो है निज़ामुद्दीन अहमद ने की है। चलिए पुस्तक के लेखक की बात करते हैं तो यहाँ पे है आपका तबकात नासिरी। अच्छा इसमें बताना कौन सा गलत है ये बताना, ठीक है। तो यहाँ पे जो है तबकात नासिरी जो है मिनहाज और सिराज जसजानी ने लिखी है। तारीख फिरोज शाही जो है शम्स ए सिराज अफीफ ने लिखी है और हुमायूं नामा जो है गुलबदन बेगम ने लिखी है। तुगलक नामा जो है इब्ने बतूता ने लिखी है, ये गलत हो गया। तुगलक नामा जो है आपकी किसने लिखी है? अमीर खुसरो ने लिखी है। जबकि इब्ने बतूता ने अपना जो है यात्रा वृत्तांत किसमें लिखा है? रहला पुस्तक में लिखा है, ठीक है, और बाकी के सारे सही हैं। इसमें लिखा है अनवर सुहेली नामक ग्रंथ निम्नलिखित में से में किसका अनुवाद है? निम्नलिखित में किसका अनुवाद है? क्या अनवर सुहेली? तो गाइस किसका अनुवाद है? पंचतंत्र का अनुवाद है। देखिए अब बात करते हैं पंचतंत्र की। यहाँ लिखा पंचतंत्र का अनुवाद जो है विभिन्न शासकों के काल में जो है अलग अलग नाम से किया गया है। फिर यहाँ पे लिखा है गजनवी काल में जो है आपका नुसरुल्लाह मुंशी सिराजी ने कलीला कलीला व कलीला व दिमनाह बहराम शाही के नाम से किया है, ठीक है। तो फिर लिखा है सुल्तान हुसैन मिर्जा के काल में मुल्ला बाइस हुसैन काशफी ने अनवर सुहेली नाम से किया है। तो अकबर के काल में जो है अबुल फजल ने जो है आयर ए दानिश के नाम से किया है पंचतंत्र का जो है अनुवाद। अच्छा अबुल फजल द्वारा जो है अकबरनामा पूरा किया गया था कौन से वर्ष में? तो सातवें वर्ष में। अकबरनामा अकबर के नवरत्नों में से अकबरनामा अकबर के नवरत्नों में से एक थे अबुल फजल। उनके द्वारा जो है फिफ्टीन नाइन्टी से लेकर नाइन्टी सिक्स के बीच जो उनका शासनकाल के आधिकारिक वृत्तांत के रूप में लिखा गया है। और कुछ पुस्तकों में अकबरनामा पूर्ण करने का जो वर्ष है वो सात से अधिक लिखा है, यानी बारह तेरह साल लिखा हुआ है। यही कारण है कि आंसर नहीं पता हमें, ठीक है, मतलब सात साल है और कहीं कहीं लिखा है बारह से तेरह साल, ठीक है। मुगल मुगल काल में दरबारी भाषा थी, क्या थी? फारसी थी। तो मुगल काल में दरबारी भाषा फारसी थी और अकबर द्वारा स्थापित अनुवाद विभाग में जो है संस्कृत, अरबी, तुर्की, ग्रीक भाषाओं की अनेक कृतियों को क्या करा गया था, अनुवाद यानी कि ट्रांसलेशन किया गया था फारसी भाषा में।
मुगलों की अदालत में भाषा थी, कौन सी थी? फारसी भाषा यूज होती थी, राइट। तो इसमें लिखा है फारसी मुगलों की क्या थी आपकी राजभाषा थी, इंपॉर्टेंट बात है। फिर इसमें लिखा है राजकाज से संबंधित सभी कार्य जो है फारसी भाषा में किए जाते थे। भारत में फारसी साहित्य का विकास जो है मुगल मुस्लिम विजेताओं के आगमन से प्रारंभ हुआ। मतलब जब मुस्लिम विजेता आए तो फारसी साहित्य का विकास होने लगा भारत में। तो ये प्रारंभ से जो है शासक वर्ग और क्या है अमीर वर्ग की भाषा थी। कौन थी? फारसी। शासक वर्ग की भाषा थी, अमीर वर्ग की भाषा थी और उनको क्या है इन्हीं का संरक्षण भी प्राप्त था। सर्वप्रथम भारत में लाहौर लाहौर जो है फारसी साहित्य का क्या है फारसी साहित्य के विकास का केंद्र रहा। अच्छा, सूची वन टू मिलाना है तो चलिए देखते हैं। तो गाइस यहाँ लिखा है भीमसेन की है तारीख दिलकुश, फिर यहाँ पे चंद्रभान ब्रह्मा ब्रहन की ब्रहन ब्राह्मण लिखा है चहार चमन, और फिर यहाँ लिखा है ईश्वरदास नागर जो है आपका कुतुहात ए आलमगीरी, फिर यहाँ लिखा है सुजान राय भंडारी, फिर खुलासत उत तवारीख। तो गाइस खतरनाक सी बात है और क्वेश्चन भी आप देख लीजिए UPPSC मेंस में आए हुआ। चलिए पीछे चलते हैं, एक दो क्वेश्चन जो बड़े अजीब अजीब से थे देख लेते हैं आपके कहाँ आए हुए हैं क्वेश्चन। तो गाइस एक ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन था जो कि बहुत ही ये आसान सा है, पुस्तक और लेखक जो है UPPSC प्री दो हज़ार उन्नीस का, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये आपका देखिए बाबर हुमायूं, वैसे तो ये क्वेश्चन भी आसान है, मेंस में आया हुआ था, ठीक है, और तो ऐसा कुछ कठिन क्वेश्चन नहीं आया अभी तक, ठीक है। ये भी आसान है, पी प्री का ही क्वेश्चन है और ये भी प्री का। आसान आसान क्वेश्चन आपको प्री में मिल जाएंगे, जो थोड़े से अजीब क्वेश्चन होंगे वो आपको मेंस में मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है नस्तालीक है, क्या है गाइस ये? तो नस्तालीक क्या है? एक प्रकार की फारसी लिपि है जो मध्यकालीन भारत में प्रयुक्त होती थी। अच्छा, इसे कौन जानता था? औरंगजेब। नस्तालीक क्या है? एक फारसी लिपि है, मध्यकालीन भारत में जो है प्रयुक्त होती थी। मुगल शासक जो था, बादशाह जो था वो औरंगजेब, वो क्या क्या लिखना जानता था? एक नस्तालीक लिखना जानता था और सिकस्त लिखना जानता था। अब इसके बाद कवि हृदय राजा, जिसने नागरी दास के नाम से कृष्ण की प्रशंसा में छंद लिखे हैं, वो कौन सा बंदा था? ठीक है, तो राजा सावंत सिंह थे, ठीक है। इसमें लिखा है अजमेर की किशनगढ़ रिया, रियासत के राजा थे सावंत सिंह, राइट। तो उनका वैष्णव जो उपनाम था वो था आपका नागरीदास, यानी कि राधा का सेवक। तो इन्होंने कृष्ण की प्रशंसा में क्या लिखे? अनेक छंद लिखे थे, ठीक है। किशनगढ़ के शासकों ने निम्बार्क निम्बार्क संप्रदाय की की क्या संरक्षण प्रदान किया। निम्नलिखित में से किस एक ने महत्वपूर्ण कृतियां यानी कि रामचंद्रिका और क्या है रसिक प्रिया की रचना करी? तो किसने? केशव ने करी है। तो सिंपल सी बात है, इनका टाइम पीरियड भी लिखा है फिफ्टीन फिफ्टी फाइव से लेकर सोलह सौ सत्रह। चलो आगे बढ़ते हैं।
तो गाइस देखिए यहाँ पे चैप्टर हो गया खत्म। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आपको अगर कुछ भी अच्छा लगा हो चैनल पे तो शेयर करिएगा ज़रूर से गाइस, और क्या है अपने दोस्तों को ज़रूर बताइएगा चैनल के बारे में, वीडियो के बारे में, अगर कोई घटना चक्र पढ़ना चाहता है तो। प्लस अगर कोई PCS की या UPSC की तैयारी कर रहा है, अपनी फाउंडेशन यानी कि बेस जो है स्ट्रॉन्ग करना चाहता है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा जितना हो सके उतना। Thank you sir. चलिए अब जो है हम नेक्स्ट जो है वीडियो में मिलेंगे मुगल काल विविध के साथ।